हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में काफ़ी क्रूशियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने जा रहा हूं। जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जनरल इस टॉपिक के ऊपर कोई बात नहीं करता। तो आज हम यहाँ पे आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप GLOBAL DATA को देख के TRADE कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहे स्टॉक्स में TRADE करो या फिर nifty और bank nifty में TRADE करो, अगर आप GLOBAL DATA को देख लेते हो और GLOBAL DATA का ENALYSIS करके अगर आप ट्रेडिंग पोजीशंस लेते हो तो आप काफ़ी हद तक मार्केट के सेंटिमेंट को समझ जाएंगे, मार्केट के ट्रेंड को समझ जाएंगे और ट्रेंड के साथ अगर आप TRADE करेंगे तो आपका TRADE का एक्यूरेसी लेवल काफ़ी हद तक इंक्रीज होगा। तो ये हमें TRADE के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करने में हेल्प करेगा और आप जो भी TRADE लोगे वहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा, आप मार्केट के अप एंड डाउन से ज़्यादा घबराओगे नहीं। इसलिए GLOBAL DATA को देख के हमें TRADE लेना सीखना होगा। अगर अभी तक आप नहीं देख रहे हैं तो इसको देखने का आपको हैबिट बनाना होगा। और इस वीडियो में आपको यही चीज़ बताने जा रहा हूँ कि GLOBAL DATA में हमें क्या-क्या देखना है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि GLOBAL DATA का जो हम ENALYSIS करेंगे इसमें हमें क्या-क्या चीज़ देखना है, क्योंकि जब हम GLOBAL DATA का ENALYSIS करते हैं तो हमारे सामने बहुत सारे डेटा आ जाते हैं, तो हमें ज़्यादा डेटा पे फोकस नहीं करना है। जो हमारे मार्केट को इन्फ्लुएंस करता है, जिससे हमारे मार्केट को इम्पैक्ट पड़ता है, उन सारे डेटा पे बस हमें फोकस करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एस जी एक्स nifty को देखेंगे, क्योंकि वो हमारे मार्केट से पहले ओपन हो जाता है और एस जी एक्स nifty जो है वो हमारा nifty 50 का ही प्रोडक्ट है। तो एस जी एक्स nifty हमें एक ओवरऑल आइडिया दे देता है कि मार्केट का जो डायरेक्शन है, जो सेंटिमेंट है, वो कैसा रहने वाला है। अब जरूरी नहीं है कि जैसा एस जी एक्स nifty है वैसा ही nifty TRADE करे, हमें इसको देख के थोड़ा बहुत बस आइडिया लेना है, जरूरी नहीं है कि मार्केट वैसा ही रिएक्ट करते हुए दिखे। उसके बाद दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट डेटा होता है यूएस मार्केट। यूएस मार्केट ने लास्ट ट्रेडिंग सेशंस कैसा परफॉर्म किया है वो हमें देखना होता है, और स्पेशली हम डाउ जोन्स को ज़्यादा फॉलो करते हैं। अगर डाउ जोन्स हमारा अप साइड की तरफ जाता हुआ दिखता है तो मार्केट में भी थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ दिखता है, अगर डाउ जोन्स निगेटिव रहता है तो मार्केट में थोड़ा बहुत हमें प्रेशर देखने को मिलता है। तो यूएस मार्केट में स्पेशली हम डाउ जोन्स पे फोकस करेंगे, बाकी सारे इंडाइसेस पे भी फोकस करेंगे। उसके बाद हम एशियन मार्केट को देखेंगे कि एशियन मार्केट का मूड कैसा है, पॉजिटिव है, निगेटिव है या फिर न्यूट्रल मूड है, वो हम देखेंगे। उसके साथ साथ F I I D I data का भी ENALYSIS करेंगे, यानी एफ आई आई की तरफ से खरीदारी किया गया या फिर बिकवाली किया गया वो भी हम देखेंगे। साथ ही साथ डी आई का कैसा मूड है मार्केट को लेके, इन सब का एनालाइज करेंगे। साथ ही साथ क्रूड ऑयल को भी हम देखेंगे। अब क्रूड ऑयल को हम क्यों देख रहे हैं, क्योंकि हम क्रूड ऑयल के इंपोर्टर में सबसे बड़े इंपोर्टर में से काउंट किए जाते हैं और जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है उसमें क्रूड ऑयल का बहुत बड़ा हाथ है। तो ये हमारे इन्फ्लेशन कैसा रहेगा आने वाले टाइम में, उसका आइडिया हमें क्रूड ऑयल के प्राइस से मिल जाता है, इसलिए हम क्रूड ऑयल के प्राइस को भी देखेंगे। साथ ही साथ डॉलर इंडेक्स को भी देखेंगे, यहाँ से हमें करेंसी के बारे में आइडिया मिलता है, रुपी के स्ट्रेंथ और वीकनेस के बारे में आइडिया मिलता है। तो इन सब को अगर आप एनालाइज कर लेते हैं तो फिर आप काफ़ी हद तक मार्केट के ट्रेंड को समझ पाएंगे और काफ़ी कॉन्फिडेंस साथ TRADE ले पाएंगे। तो चलिए इन सारे डेटा को कैसे एनालाइज करना एक एक करके हम देखते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम एस जी एक्स nifty को देखना चाहेंगे। अगर आपको एस जी एक्स nifty को देखना है तो आप इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर विजिट करके इसको आसानी से देख सकते हैं। वहाँ पे आपको S G X Nifty type करना होगा, ये आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम एस जी एक्स nifty को देखें, आज यानी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर यानी संडे को हमारा मार्केट क्लोज हुआ था फ्राइडे को ही, और संडे को अगर हम इसको देख रहे हैं तो ये भी अभी क्लोज ही है। ये आपका अभी TRADE कर रहा 17,215 के लेवल पे। लेकिन यहाँ पे हम देखना चाहेंगे कि फ्राइडे को जब हमारा मार्केट क्लोज हुआ था तो क्या इसी लेवल पे क्लोज हुआ था या फिर इससे ऊपर क्लोज हुआ था या फिर इससे नीचे क्लोज हुआ था, वो यहाँ पे हम देखना चाहेंगे। तो चलिए हम अपने मार्केट को देखते हैं कि फ्राइडे को कहाँ पे क्लोजिंग दिया था। हमारा मार्केट जो फ्राइडे को क्लोजिंग दिया था देख सकते हैं 17,330 के करीब क्लोजिंग दिया था, और अभी जो TRADE कर रहा है वो 17,210 के आसपास वो TRADE करता हुआ दिख रहा। मतलब एस जी एक्स nifty हमें इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में और ज़्यादा सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिख सकता है। अगर मंडे को मार्केट ओपन होगा तो यहाँ से 100 पॉइंट की और गिरावट की गुंजाइश हमें दिख रहा है अकॉर्डिंग टू एस जी एक्स nifty. तो मंडे को हमारे मार्केट ओपन होने से पहले S G X Nifty open हो जाता है। तो यहाँ पे आपको एट ए एम मॉर्निंग में देखना है कि एस जी एक्स nifty का क्या हाल है, इसी लेवल पे है या फिर इससे नीचे या फिर इससे ऊपर जाता हुआ दिखा। अगर यहाँ पे थोड़ा बहुत भी हमें रिकवरी देखने को मिलता है और वापस से इस लेवल करीब आ जाता है तो फिर हम उतना ज़्यादा गिरावट की उम्मीद नहीं करेंगे। लेकिन अगर यहीं पे रहता है या फिर इससे नीचे जाता है तो हम गिरावट की उम्मीद डेफिनेटली कर सकते हैं। मार्केट हमारा नीचे साइड की तरफ जाएगा या नहीं तो सेलिंग प्रेशर देखने को जरूर मिलेगा हमारे मार्केट पे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम ट्रेंड के बारे में एक आइडिया निकाल सकते हैं कि जो मार्केट का ट्रेंड रहेगा वो निगेटिव साइड की तरफ ही रहने वाला है अकॉर्डिंग टू S G x Nifty. बाकी एट ए एम के करीब एस जी एक्स nifty का क्या हाल है वो हमें एक क्लियर आइडिया देता है कि हम उस दिन कैसा TRADE इनिशिएट करना है। तो सबसे पहले हम एस जी एक्स nifty को समझ लिए। तो हमने यहाँ पे एस जी एक्स nifty को समझ लिया। अब हम यहाँ पे यूएस मार्केट पे आना चाहेंगे और वहाँ पे ज़्यादा फोकस हम करेंगे डाउ जोन्स फ्यूचर के ऊपर। तो यहाँ पे अब हम यूएस मार्केट के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो आपको इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे ग्लोबल इंडाइसेस को जब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको यूएस मार्केट के साथ साथ आपको यूरोपियन मार्केट और एशियन मार्केट के बारे में भी ओवरऑल आइडिया मिल जाएगा। अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशंस की बात करें तो देख सकते हैं जो डाउ जोन्स है आपका वो लगभग डेढ़ परसेंट नीचे आपका क्लोजिंग दिया है। बाकी सारा यूएस मार्केट चाहे एस एन पी 500 हो, नैस्डैक हो, सारा का सारा आपको डेढ़ परसेंट से ज़्यादा का ही गिरावट दिखाया है। मतलब यूएस मार्केट में हमें ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम यूरोपियन मार्केट की बात करें तो वहाँ पे भी सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। यानी सेलिंग प्रेशर सिर्फ यूएस मार्केट में भी नहीं है, हमें यूरोपियन मार्केट में भी देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम और नीचे चलते हैं और एशियन मार्केट के ऊपर बात करें तो एशियन मार्केट जो आपको देखना है वो मॉर्निंग में देखना है एट ए एम के करीब, क्योंकि एशियन मार्केट हमारे से पहले ओपन हो जाता है, इसलिए मॉर्निंग में अगर आप देखेंगे तो और ज़्यादा क्लियर पिक्चर समझ में आ जाएगा।
तो यहाँ पे अगर हम एशियन मार्केट की भी बात करें तो यहाँ पे भी हमें ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रहा है। अगर आप ओवरऑल ऊपर से नीचे तक मार्केट का जो कलर है वो सिर्फ आपको रेड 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 ही देखने को मिलेगा। ये हमें क्या दिखा रहा है? ये हमें दिखा रहा है कि जो सेलिंग प्रेशर है सिर्फ हमारे मार्केट में ही नहीं, ग्लोबल मार्केट में देखने को मिल रहा है। यानी ग्लोबल मार्केट में रिसेशन का डर है और अभी आपका विंटर सीजन भी आने जा रहा है और यूरोप और रशिया के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको देखते हुए लग रहा है कि थोड़ा बहुत जो नेचुरल गैस का जो सप्लाई है उसमें थोड़ा बहुत डिसरप्शन जरूर आएगा और उसके कारण से प्राइस आपका इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, जिसके कारण से यूरोप में हमें और ज़्यादा इन्फ्लेशन देखने को मिल सकता है, जिसके कारण से हमें यूरोप में और ज़्यादा इन्फ्लेशन इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है और इसका इम्पैक्ट ग्लोबल मार्केट पे भी देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे फियर है मार्केट को लेकर, रिसेशन है, एक रशिया का जो नेचुरल गैस का सप्लाई है उसके कारण से ऑयल का प्राइस भी इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है, यूएस में भी मंदी आने वाला है ऐसा उम्मीद किया जा रहा है। तो इन सारे फैक्टर को देखते हुए ग्लोबल मार्केट में एक पैनिक का सिचुएशन जनरेट होता हुआ दिख रहा है। ये हमारे इंडियन मार्केट का कोई लोकल फैक्टर नहीं है, ग्लोबल मार्केट के कारण हमारे इंडियन मार्केट पे प्रेशर क्रिएट हो रहा है और वहां से हमें मार्केट में बिकवाली देखने को मिल रहा है और वहां से मार्केट नीचे जा रहा है। तो ये सारा ग्लोबल फैक्टर है जिसके कारण से मार्केट का जो सेंटिमेंट है वो अभी शॉर्ट टर्म में हमें निगेटिव साइड की तरफ मिलता हुआ दिख रहा है। तो इस तरीके से आप ग्लोबल मार्केट को भी एनालाइज कर सकते हैं, यूएस मार्केट, यूरोपियन मार्केट और एशियन मार्केट को भी। और ये सारा काम आपको मॉर्निंग में करना है। तो यहाँ पे आपने देख लिया ग्लोबल मार्केट को। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं जो कि हमें एनालिसिस करना है, वो है आपका F I I D I data. यानी हमारे मार्केट में एफ I I का क्या रोल है और डी I का क्या रोल है, कल उसने क्या किया था, बाइंग सेलिंग क्या किया था, उसके ऊपर भी हमें देखना पड़ेगा और वहां से भी आइडिया मिल जाएगा कि एफ I I और डी I का हमारे मार्केट को लेके क्या मूड है, क्या व्यू है। तो यहाँ पे हमने ग्लोबल मार्केट को देख लिया। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, वो है आपका F I I D I data का एनालिसिस। वो भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। हमें देखना होगा कि एफ I I को हमारे मार्केट को लेके क्या व्यू है, उन्होंने अभी तक सेलिंग स्टार्ट कर दिया या फिर बाइंग ही कर रहे हैं। साथ ही साथ डी I को लेके मार्केट में क्या व्यू है वो व्यू भी हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ से बहुत सारा पैसा हमारे कंट्री में आता है या फिर बाहर निकलता है, तो उनका डिसीजन भी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट रहता है। इसलिए हमें एफ I I और डी I का क्या व्यू है मार्केट को लेके वो भी समझने की ज़रूरत है। चलिए अब हम F I I D I data का एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पे अब हम F I I D I data का एनालिसिस करते हैं। अगर आप F I I D I activity की बात करें तो ये डेटा आपको एन एस ई के वेबसाइट पे मिल जाएगा, आप मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, मल्टीपल जगह पे आपको ये डेटा मिलता हुआ दिख जाएगा। हम भी अपने मोबाइल ऐप Equity2Commodity में अपडेट करते रहते हैं, आपको मॉर्निंग में भी अपडेट यहाँ पे मिलता हुआ दिख जाएगा। तो सबसे पहले लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर की बात करें तो उस दिन एफ I I की तरफ से जो कैश मार्केट में लगभग आपका 2900 का बिकवाली किया गया है। और at the same time DI की तरफ से बस छोटा सा खरीदारी किया गया 300 करोड़ का, यानी एफआई की तरफ से लगातार दो दिनों से जबरदस्त बिकवाली किया गया। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर को लगभग 2500 करोड़ का बिकवाली किया गया था और ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर को लगभग 2900 करोड़ का बिकवाली किया गया है कैश मार्केट में। ये दिखा रहा है कि जो एफआई का सेंटिमेंट पॉजिटिव था वो सेंटिमेंट चेंज होकर नेगेटिव हो गया और एफआई की तरफ से जबरदस्त सेलिंग हमें कंटिन्यूस दो दिन से देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम एफएनओ डेटा की बात करें तो यहाँ पे आपको एफएनओ डेटा का भी एनालिसिस जरूरी है। वहाँ पे सिर्फ हम इंडेक्स फ्यूचर के ऊपर बात करेंगे, ऑप्शंस के ऊपर बात नहीं करेंगे, क्योंकि ऑप्शंस में बहुत सारे कुछ डेटा रहते हैं वो सही पिक्चर हमें नहीं देता है। तो यहाँ पे इंडेक्स फ्यूचर में भी लगभग आपका 3372 करोड़ का बिकवाली किया गया है एफआई की तरफ से। ये भी दिखा रहा है कि यहाँ पे भी हमें जबरदस्त बिकवाली किया गया, लगभग 3000 करोड़ का बिकवाली कैश में और 3372 करोड़ का बिकवाली इंडेक्स फ्यूचर में। और साथ ही साथ अगर हम स्टॉक्स फ्यूचर की बात कर लें तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो लगभग 3000 करोड़ का यहाँ पे भी बिकवाली किया गया है। ओवरऑल अगर हम एनालाइज करें तो लगभग 9000 करोड़ का बिकवाली किया गया है एफआई के तरफ से, जो कि बहुत ज़्यादा डेटा है और ये एफआई का व्यू कंप्लीटली निगेटिव हो गया, इसका हमें इंडिकेशंस दे रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि एफआई का व्यू मार्केट को लेके क्या है और डीआई का भी व्यू मार्केट को लेके क्या है। किसी का भी व्यू उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। तो ये हमें दिखा रहा है कि जो स्ट्रेटजी हम पहले इस्तेमाल करते थे बाय ऑन डिप्स, वो स्ट्रेटजी अब यहाँ पे हमें चेंज करना है और यहाँ पे अब हमें सेल ऑन राइज वाला स्ट्रेटजी अप्लाई करना है, क्योंकि जैसे ही प्राइस ऊपर जाएगा वापस से हमें बिकवाली देखने को मिलेगा, वापस से हमें प्रेशर देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप मार्केट में अपना क्या स्ट्रेटजी बना सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको एकदम क्लियर पिक्चर मिल जाता है। बाकी आपको कब सेल करना है, रेजिस्टेंस लेवल के पास जाने के बाद आपको सेल करना, वो आपको प्राइस एक्शन से, टेक्निकल एनालिसिस से वो चीज़ क्लियर पिक्चर समझ में आ जाएगा। ऑप्शन चेन का भी मदद ले सकते हैं, लेकिन GLOBAL DATA से आपको ये सारा पिक्चर क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम नेक्स्ट डेटा को एनालाइज करना चाहेंगे, क्रूड ऑयल, उसका भी एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डॉलर इंडेक्स में भी हमें एनालिसिस करना पड़ेगा, जहां से हमें करेंसी के बारे में आइडिया मिल जाएगा, रुपी के स्ट्रेंथ के बारे में आइडिया मिल जाएगा। चलिए अब हम उन दोनों को एक साथ एनालिसिस करते हैं, डॉलर इंडेक्स और क्रूड ऑयल को। तो इसके लिए वापस से हम इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे वेबसाइट पे आना चाहेंगे और यहाँ पे आप इंडाइसेस में जब आप जाएंगे तो आपको डॉलर इंडेक्स दिख जाएगा और देख सकते हैं डॉलर इंडेक्स में मजबूती देखने को मिला है। डॉलर इंडेक्स आपका 112 पे पहुंच गया, यानी काफ़ी ज़्यादा ऊपर पहुंच गया। और जितना डॉलर आपका स्ट्रांग होगा रूपी में हमें उतना ज़्यादा कमजोरी देखने को मिलेगा और रूपी अभी तक का ऑल टाइम हाई 81 के करीब पहुंच गया है। तो रूपी में हमें वीकनेस देखने को मिल रहा है। एज ए रिजल्ट ये वीकनेस हमारे मार्केट में भी देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ हम क्या देखेंगे, क्रूड ऑयल को भी देखेंगे। वहां से हमें पता चलेगा कि इंडिया में रिसेशन आगे इंक्रीज हो सकता है या नहीं हो सकता है। अगर हम क्रूड ऑयल डब्ल्यू टी I को देखें तो ये आपका 80 के करीब है, 80 के करीब है तो ये हमारे लिए कंफर्टेबल है।
जैसे ही 80 से इंक्रीज होगा, क्या होगा कि हम क्रूड ऑयल को बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं तो हमारे लिए बर्डन क्रिएट होगा और रुपया भी कमज़ोर होता हुआ दिख रहा है। तो इन सब के कारण से क्या होगा, हमारे लोकल मार्केट में इन्फ्लेशन और ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ दिख जाएगा, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना उतना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए अगर क्रूड ऑयल 80 के आसपास है तो हमारे यहाँ इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में रहेगा, इन्फ्लेशन धीरे धीरे कम होता हुआ दिख सकता है। लेकिन अगर क्रूड ऑयल इंक्रीज हुआ तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करना मुश्किल होगा। इसलिए क्रूड ऑयल हमें बताता है कि इन्फ्लेशन हमारे यहाँ कैसा रहने वाला है। तो ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अभी जो है हमारे यहाँ लोकल फैक्टर उतना ज़्यादा निगेटिव नहीं है। जो भी गिरावट है वो ग्लोबल फैक्टर के कारण है। जैसे ही ग्लोबल फैक्टर में ये थोड़ा सा कम होगा, हम जल्दी से बाउंस बैक करेंगे और ग्लोबल मार्केट में सबसे पहले हम ही बाउंस बैक करके ऊपर साइड की तरफ जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप इन सारे डेटा का एनालिसिस कर सकते हैं। और एट द सेम टाइम यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको स्टॉक मार्केट के बारे में स्टडी करना सीखना है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया है। आप हमारा कोर्स इनरोल कर सकते हैं। आप हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आप ये सारा कुछ सीख सकते हैं कि कैसे हम मार्केट में एंट्री करेंगे, कैसे हम मार्केट में ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। आपको फ्रॉम बेसिक टू एडवांस सारा कुछ बताया जाएगा, फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में बताया जाएगा, चार्ट रीडिंग के बारे में बताया जाएगा, कैंडलस्टिक के बारे में बताया जाएगा, इन सब डेटा को कैसे एनालाइज करेंगे, ग्लोबल मार्केट में हमें कैसे TRADE करना है, मॉर्निंग में हमें इन सारे डेटा को कैसे देखना है, वो सब कुछ आपको वहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अपडेट मिलता रहेगा। तो आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके एक बार जरूर वहाँ पे विजिट कीजिए। अगर आपको कोर्स पसंद आता है तो आप उसको इनरोल कर सकते हैं। सो, उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इस तरह के टॉपिक के ऊपर आपको बहुत कम वीडियो देखने को मिलेगा और ये रियली में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, चाहे आप nifty में TRADE करो या फिर bank nifty में TRADE करो या फिर स्टॉक्स में TRADE करो। मार्केट का सेंटिमेंट अभी निगेटिव है, तो अगर अभी आप पॉजिटिव साइड की तरफ TRADE लेते हो तो वो बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। और अगर आप ट्रेंड को फॉलो करते हुए वैसे स्टॉक्स को फाइंड करते हो जहाँ पे सेंटिमेंट निगेटिव है तो आपको ज़्यादा ट्रस्ट के साथ निगेटिव मूव दिखाता हुआ दिख सकता है। तो इस तरीके से आप मार्केट में थोड़ा बहुत टेक्निकल एनालिसिस सीख के ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।